इस समय मैं परशांत विहार में खड़ी हूँ जो कि रोहिने का एक छेतर है और यहीं पर आज सुभा बहुत तीज धमाका हुआ है और आसपास के लोग सहम गए हैं डर गए हैं अभी भी यहां पुलिस है जांच कर रही है कि आखिर क्यूं यह पूरा धमाका हुआ है इसकी व तो आप लोग फार डर गए होंगे सुनाई दी थी आवाज हम तो बाद में आया है मैं पता नहीं जला सर आपका नाम क्या है पुनित आपने सुना आवाज कुछ पता चला था मैंडम मैं अंदर ही रहता हूं चार घर चोड़ के तो सर पैसी आवाज थी कि कोई इल गई फिफ्ट मकान आप मतलब इतना तेज धमाका था कि हम लोगों को समझ में नहीं आया कि हुआ क्या है फिर हमने बालकनी में आकर जैसी जाका बालकनी में आकर के यहां पर सफेद दुआ उड़ रहा था जैसे बवंडर सफेद बिलकुल तो जितनी दिर में सब गली वाले बाहर निकल कर रहा हमें लगा कि लब पूरी के साथ कुछ हो गया कोई इंटेंशन चेंज होती है ना इक दम में कोई बिलिडिंग नीगिरी कोई कुछ नहीं हुआ इसके बार में तो नौलीज यह नहीं थी इतना तेज धमाका था यह बताएं क्या था कुछ नहीं सक और इमपेक्ट आप यहाँ कदो छोड़ दो वहां तक का इमपेक्ट गया है उसका आप उपटक की सिशे फूटे है उसका पंपर तक वह जाकर फूटे है यह पड़ा वा शीश उपड़ से जो बबुल्डिंग ससाब तो नहींग के दो एक बूक बबदेत 처דबुच उपक आप देख सकते हैं कि पब्ली का रियाक्शन पब्ली काफी डरी हुई है और आसपास की जो दुकाने हैं उनका शीशा भी तूट गया है और साथ में आसपास जो काडिया खड़ीती बताया जा रहा है कि उनके शीशे भी तूटकर गिर गया है आए कुछ और लोग भी उनसे कर लेते हैं किया और कुर रहते हैं नमा करता तो जब आए हम ऊसके बात कर लेते कि यहां था सठाया था और सब्सक्रेंगर है जब पता लगाया मैं तो तो नहीं सर आपका नाम क्या है मेरा नम सुमिध है घटना के बारें बताएं सर कितने बज़े हुई क्या हुई आप लोग रियाक्शन क्या था आप यह पुचो गटना क्यों हुआ है लेकिन क्या वज़ा है क्या होता था यह अब ऐसे को जो टार्गेट करा था कि मेल्स आई थी जो कि अब बॉम है यह सब स्कॉल बंद हो गए थे बच्चों को घर वापिस बीज़े था करने के लिए और दूसरा यह भी हो सकता है कि यह फेस्टिव सीजन है आज एक करवाजवत का दिन था तो दोनों का इंपक्ट यहां पर भीड़ भी बहुत होती है यहां पर खड़े नहीं हो सकते मिले जुले परदिक्रिया मिलने यह लोगो की कुछ लोग कह रहे हैं कि दमाका सदल नहीं हुआ कुछ लोग कह रहे हैं साजिशन हुआ है लेकिन वजा क्या है अभी भी पुलिस पता लगा रही है मैडम लगबग पॉने यार्ड बजे सुवे हैं इस दमारे यहां पर प्रशांत वियार के अंदर में CRPF स्कूल के बार में दमाका हुआ बहुत जोर की अवास थी मैं उसके हेंड़न मेट दूरी पर रहता हूं और जैसी यह दमाके के अवास सुनी मैंने कोकि मेरा शोरूम भ बाद पता करके बताया कि एक बहुत बड़ा बंबलास्ट हुआ है और यह वहां पर कोई काफी पुलिस खड़ी हुई है काफी नुकसान हुए है सामने दुकानों के अंदर में बोर टूट गए हैं शीशा टूट गए हैं कारों के शीशे टूटे हैं दुकान के शीशे स्कूल के ठीक सामने में लब पुडी वाला है तो उसके दुकान के बहुत डैमेज हो गए और मालूम पड़ा कि वहां उस समय में दो लोग कुछ खा रहे थे और वो एकदम से अवासों के भाग गए कोई कैजुवल्टी नहीं हुई इश्वर का ये बहुत बड़ा शुक्रा करना है और आस पास के लोग सहम गए बहुत इमिजेटली पुलिस ने अपनी कारवई शुरू कर दी इस दमाके से लोग बहुत सहम गए बहुत डर से गए क्योंकि हमारे इस एरिया के अंदर बहुत शांती वाता बन वाला एरिया है ऐसा कभी आज तक हुआ नहीं और ये द दूसरा मैं बगवान का शुक्रिया अदा गरता हूं कि आज जो दमाका हुआ वो उस समय में वो स्कूल के छुटी थी और स्कूल के अगर आठ बजे पौने आठ बजे स्कूल के बच्चों का इतना रश होता है अगर वो स्कूल का वरकिंग डे वाले दिन में होता है तो श